नमस्कार साथियों, आज अपनी इस वीडियो में मैं बात करूंगा UPS unified pension scheme की, जो कि 24 अगस्त 2024 को केंद्र सरकार द्वारा मंजूर किया गया है। अपनी इस वीडियो में मैं आपको सरल और आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा कि UNIFIED PENSION SCHEME में आपको मतलब कि सरकारी कर्मचारियों को क्या फ़ायदा होने वाला है और क्या नुकसान है, और ये NPS new pension scheme से कितना अलग है। तो शुरू करता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे साल 2004 से पहले के जो कर्मचारी हैं, अभी जो कार्यरत हैं या जो रिटायर हो चुके हैं, वो old pension scheme के तहत आते थे, जिसमें उनके सैलरी से कोई कटौती, कोई भी डिडक्शन नहीं होता था और रिटायरमेंट के बाद उनका जो basic plus DA, basic salary plus जो महंगाई भत्ता को जोड़कर आधा रकम उनको हर महीने pension के रूप में दिया जाता था और हर साल में हर छः महीने पर डीए महंगाई भत्ता भी उनको दिया जाता है। वो एक बेहतरीन सुविधा थी, बेहतरीन फैसिलिटी थी। वैसे भी pension को सरकारी कर्मचारी का बुढ़ापे का सहारा या बुढ़ापे की लाठी कहा जाता है, कहा जाता था और आगे भी कहा जाएगा। तो ये साल 2004 के बाद केंद्र सरकार योजना लाई NPS की, new pension scheme, जिसमें कर्मचारियों की जो तनख्वाह होती होती थी, जो सैलरी होती थी, उसका 10% डिडक्शन होता था। मान के चलिए किसी कर्मचारी की बीस हज़ार रुपये उसकी बेसिक पे है और उस पर पचास परसेंट का महंगाई भत्ता है, तो 20 प्लस दस हज़ार मतलब कि तीस हज़ार रुपये दस परसेंट की कटौती गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तरफ से होती थी और चौदह परसेंट जो है सरकार अपनी तरफ से जमा करती थी। लेकिन NPS की सबसे बड़ी खामी ये थी कि उसमें कोई भी निश्चित रकम तय नहीं था कि रिटायर होने के बाद या बीच में भी कोई वीआरएस लेता है, वॉलंटरी रिटायरमेंट लेता है, तो हर महीने उसको कितनी pension मिलेगी। NPS में जमा हुआ पैसा पूरी तरह से मार्केट के ऊपर निर्भर था, शेयर बाज़ार के ऊपर निर्भर था। अगर शेयर बाज़ार रिटायरमेंट के समय काफ़ी अगर चढ़ाव में होगा तो रिटर्न अच्छे आएंगे और मार्केट अगर नीचे गिरा होगा तो रिटर्न उतने ही कम आएंगे। तो ये बिल्कुल भी तय नहीं था और जितने भी सरकारी कर्मचारी थे उसमें मैं भी इंक्लूडेड हूँ, हर किसी के मन में एक संशय रहता था कि रिटायर होने के बाद उनको क्या मिलेगा, नहीं मिलेगा, एक्स वाई जेड। और NPS में एक सिस्टम ये भी था, जितना भी पैसा NPS में जमा हुआ है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन प्लस सरकार के तरफ से जो उसका कंट्रीब्यूशन होता है, उस जमा राशि का सिक्सटी परसेंट, साठ परसेंट ही विड्रॉ हो सकता था, बाकी चालीस परसेंट NPS में ही छोड़ना पड़ता था। वो NPS का पैसा डायरेक्ट जो है सरकार इन्वेस्ट ना करके एक अथॉरिटी बनी थी, PFRDA, pension fund regulatory development authority, वो उस पैसे को निवेश करती थी और सारी की सारी जिम्मेदारी उसी की थी। लेकिन ये 24 अगस्त 2024 को सरकारी कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ा दिन है, मेरे लिए भी बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि UPS आने के बाद एक गारंटी सरकार की तरफ से दी गई है, एक अश्योर्ड रिटर्न की गारंटी दी गई है, जिसमें मोटा-मोटी चार बातें हैं।
सर्विस कंप्लीट होने के बाद कोई भी सरकारी कर्मचारी जब रिटायर होगा तो उसका जो लास्ट का 12 महीने का, लास्ट के एक साल का जो एवरेज पे होगा, बेसिक प्लस डीए का, उसका उसका एवरेज निकाला जाएगा। मान के चलिए किसी की पचास हज़ार रुपये बेसिक पे है तो एक साल का अगर पचास हज़ार का एवरेज आता है तो उसका फिफ्टी परसेंट यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये उसका pension फिक्स हो जाएगा। और साल में दो बार डीए को हटाकर डीआर नाम दिया गया है, डियरनेस रिलीफ, महंगाई राहत भी उसको दी जाएगी। तो ये एक निश्चित एक रकम, एक राशि तय की गई तय की गई है। दूसरी चीज़ ये है, कोई सरकारी कर्मचारी अगर 25 साल की सेवा पूरी करने के बाद अपनी स्वेच्छा से सेवानिवृत्ति, वॉलंटरी रिटायरमेंट लेता है तो भी उसको ये सुविधा मिलेगी। उसका लास्ट का जो 12 महीने का बेसिक पे होगा, उसका एवरेज निकालने के बाद जो भी रकम निश्चित होगी वो फिफ्टी परसेंट उसका pension उसको मिलेगा। तीसरी चीज़ इसमें यह है, कोई भी सरकार सरकारी कर्मचारी, अभी ये खास तौर से केंद्र सरकार के कर्मचारियों को के ऊपर ही लागू लागू होने वाला है एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से। कोई भी कर्मचारी अगर अपनी सेवा को 10 साल पूरा करने के बाद नौकरी को छोड़ता है, मतलब 10 साल की सर्विस कंप्लीट करने के बाद जॉब को क्विट कर देता है, तो भी उसको एक निश्चित राशि दस हज़ार रुपये हर महीने pension के तौर पर दिया जाएगा, प्लस जो भी महंगाई राहत उस समय सरकार द्वारा निश्चित होगा वो भी उसको दिया जाएगा। तो ये एक, ये तीसरी बात हो गई। चौथी ये फैमिली pension. NPS में बहुत बड़ी खामी ये भी थी कि किसी भी सरकारी कर्मचारी की सेवा के दौरान या सेवानिवृत्ति के बाद मृत्यु हो जाती थी तो उसके लिए फैमिली pension का प्रावधान उसमें नहीं था। लेकिन UPS में, UNIFIED PENSION SCHEME में फैमिली pension का प्रावधान दिया गया है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। किसी की अकस्मात अगर मौत हो जाती है तो उसका, उस कर्मचारी का जो बनने वाला pension होगा, उस pension का साठ परसेंट उसकी पत्नी को या जो भी उसके ऊपर डिपेंड होंगे, उसके नाबालिग बच्चे, उनको दिया जाएगा। अगर किसी की pension बीस हज़ार रुपये हर महीने है और वो उसकी मृत्यु हो जाती है तो बीस हज़ार का साठ परसेंट, फॉर एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, बीस हज़ार का साठ परसेंट जो कि बारह हज़ार रुपये होता है, वो एक निश्चित रकम हर महीने उसके फैमिली पे के जो डिपेंडेंट होंगे उनको pension के रूप में दिया जाएगा, प्लस उस पर महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा, महंगाई राहत भी दिया जाएगा। महंगाई भत्ता को हटाकर महंगाई राहत का नाम दिया गया है। तो निचोड़ में, शॉर्टकट में मैं आपको बताऊंगा जो जितना इस नियम को मैंने अभी तक जाना है। वैसे इसकी विस्तृत जानकारी, जो डिटेल रिपोर्ट है, वो आप सबको तब पता लगेगी जब ये भारत सरकार के गजट में प्रकाशित हो जाएगा, तो उसमें लाइन बाय लाइन एक एक बिंदु के ऊपर हर एक चीज़ का उसमें आकलन भी किया, किया जा सकता है और सही उसका नियम भी पता लगेगा। अभी हवा हवाई तौर पर सारे न्यूज़ चैनलों पर या जितने भी यूट्यूब पे चैनल हैं इतना ही पता लगा है। और ये मेरे हिसाब से, मेरे आकलन में ये NPS से बेहतर है, क्योंकि NPS में कोई भी राश, राशि जो थी वो निश्चित नहीं थी। एक मन में एक वो रहता था कि डाउट रहता था, एक संशय रहता था कि क्या होगा, नहीं होगा, कितना मिलेगा, लेकिन इसमें UPS में एक निश्चित रकम फिक्स हो गई है और ये एक अच्छी बात है। और सरकार ने इसके ऊपर ये भी कहा है कि अभी, अच्छा, एक डिडक्शन के बारे में आपको बता देता हूँ। NPS में NPS में भी 10 परसेंट की कटौती होती थी और UPS में, UNIFIED PENSION SCHEME में भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय का 10 परसेंट का कटौती होगा। लेकिन जहां 14 परसेंट सरकार अपनी हिस्सेदारी जमा करती थी NPS में, वहीं उसको बढ़ाकर अठारह दशमलव पाँच परसेंट, साढ़े अठारह परसेंट का कंट्रीब्यूशन सरकार के तरफ से होगा। और सरकार ने ये भी कहा है, अश्विनी वैष्णव जी हमारे जो संचार मंत्री हैं, उनका ये स्पष्ट बयान है कि सरकार का ये आश्वासन है कि इसमें भी अगर कोई बदलाव या समीक्षा की ज़रूरत होगी तो वो सरकार उसको करेगी। ये शुरुआत हुई थी इसकी दो हज़ार तेईस में TV Somanathan, जो कि पूर्व वित्त सचिव थे, उनकी अध्यक्षता अध्यक्षता में कमेटी बनी थी। उस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंपी केंद्र सरकार को और 24 तारीख को ये निर्णय हुआ कि UNIFIED PENSION SCHEME का एक विकल्प होगा, कर्मचारियों के ऊपर डिपेंड होगा, चाहे तो वो NPS में बने रह सकते हैं और चाहे तो UPS का सिलेक्शन भी कर सकते हैं अपनी सर्विस में, लेकिन वो एक बार के लिए ही होगा। अगर एक बार किसी ने UNIFIED PENSION SCHEME को चुन लिया तो वापस वो NPS में नहीं जा सकते हैं, या फिर एक बार अगर NPS को चुन लिया तो वापस वो दोबारा से उसको बदलकर UNIFIED PENSION SCHEME में नहीं जा सकते हैं। तो अभी तक इतनी ही बात पता लगी है, तो मैंने कोशिश की है आपको आसान और सरल भाषा में समझाने का। उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। जय हिंद, जय भारत।